नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेद हो या आपकी रसोई, दोनों के दृष्टिकोण से लहसुन एक महत्वपूर्ण चीज है। लहसुन में विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। आधुनिकता की अंधी दौड़ और अस्त व्यस्त दिनचर्या ने मानव जाति को अनगिनत रोगों के चक्रव्यूह में बांध दिया है। बड़े शहरों में तो हालात ये है कि परिवार का हर सदस्य किसी ना किसी रोग से पीड़ित मिलता है और नियमित रूप से दवा भी लेता है। अगर इन दवाओं के सालाना खर्च को जोड़कर देखा जाए तो ये लाखों रुपए के हिसाब से बैठता है। ऐसे में अगर आप लहसुन को अपनी रोजाना की डाइट में शामिल कर लेते हैं तो ये आपको कई बीमारियों से बचा सकता है। तो आइए अब ये जानते हैं कि रोजाना लहसुन का सेवन आपको किन किन प्रकार के रोगों से बचा सकता है। अगर आप मधुमेह से पीड़ित हैं तो रोजाना लहसुन की एक लौंग जरूर खाएं। लहसुन खून में इंसुलिन के स्तर को बढ़ाती है, जिससे शुगर काबू में रहती है। लहसुन में एलिसिन नामक तत्व पाया जाता है जो एक प्रकार का एंटी फंगल होता है, जो आपके शरीर में एंटीबॉडी पैदा करके कई प्रकार के संक्रमण से आपको बचाता है। लहसुन का नियमित सेवन आपको हृदय रोग से बचा सकता है। लहसुन HDL cholesterol level को नियंत्रित करके ब्लॉकेज और हृदयाघात होने की संभावनाओं को काफ़ी हद तक कम करता है। ठंड और सर्दी की शिकायत होने पर लहसुन को पीसकर उसका पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को हल्की आंच पर गर्म करके खाने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। इस पेस्ट के सेवन से फेफड़ों की जकड़न भी दूर होती है और श्वास रोगों में लाभ मिलता है। जिन लोगों का पाचन कमजोर होता है या जो लोग मीट, मांस या वसा युक्त भोजन का ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं, उन लोगों को तो भोजन के बाद लहसुन की कुछ कलियां जरूर खानी चाहिए। इससे उनका पाचन तेज होता है। लहसुन आपके ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने का काम करता है। ये त्वचा में नमी को बढ़ावा देकर चेहरे की सुंदरता को बढ़ाता है। लहसुन के रस का सेवन करने से शरीर में जमा होने वाली गंदगी और अपशिष्ट रोम छिद्रों से बाहर निकल जाते हैं। दमा के रोगियों के लिए तो लहसुन एक रामबाण दवा का काम करता है। इसके लिए पानी में लहसुन की कुछ कलियों को मुलायम होने तक उबालें, फिर इस पानी को छान लें। उसके बाद इस पानी में सिरका और थोड़ी मात्रा में शक्कर मिलाकर इसका सिरप बना लें। बस दमा रोग की रामबाण दवा तैयार है।
कान में दर्द या संक्रमण होने पर लहसुन की कुछ कलियों को कुछ देर तक तेल में गर्म करें, फिर इस तेल की 2 या 3 बूंदें कान में डाल लें, कान के दर्द से आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये था आज का Life Change देसी nuskha. आशा है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हैं, अभी सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर उपयोगी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी दोस्तों का धन्यवाद।